कि अगर आप अपने देश के अंदर पावर शेयर अच्छे से करते हो तो आपका देश आबाद हो जाएगा, और अगर आप power sharing बेकार तरीके से करते हो तो आपका देश बर्बाद भी हो जाएगा, ठीक। और जो आपका बेल्जियम होने वाला है दोस्तों, ये यूरोप का देश होने वाला है। कहाँ का होने वाला है? यूरोप का। सो दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक कर दिया है तो एंड तक बने रहे, क्योंकि दोस्तों इससे ज्यादा इजी आपको पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये power sharing जो चैप्टर होने वाला है आपको इतनी इजी लैंग्वेज में समझा दूंगा कि बहुत ज्यादा इजी होने वाला है चैप्टर, आप बिल्कुल भी टेंशन ना ले। और दोस्तों इंस्टा पे हमने एक सीरीज चलाई है जिसका नाम है 99 पार, इस बार 99 पार। तो दोस्तों 99 पार का क्या मतलब है? तो पिछली बार भी हमने 10th class पढ़ाया, 9th class पढ़ाया, उसमें 10th class board के अंदर एक बच्चे के ऑफलाइन जो हमारे ट्यूशन सेंटर में पढ़ता है उसके 99 स्कोर करा उसने एसएसटी के अंदर। तो इस बार मैं नहीं चाहता कि कोई 99 तक ठहरे, इस बार मैं चाहता हूं कि लगभग ऑनलाइन भी और ऑफलाइन बहुत बच्चे एकदम 100 स्कोर टिकाए। तो उसके लिए दोस्तों आपको पूरा चैप्टर समझना पड़ेगा और आप बिल्कुल टेंशन मत लो। इस बार जो आपके अभी यूटी होने वाले हैं एक हफ्ते के अंदर, उसको आपको फिक्स क्वेश्चन बताऊंगा, वही आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो किसी चीज की टेंशन लेनी, और आपको पूरी ऐसे मैथ के भी, जरूरी नहीं है कि एसएसटी के, मैथ के भी, साइंस के भी, एसएसटी सबके मिलेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आराम से इस चैप्टर को समझेंगे। दोस्तों देखो, समझा मैं पूरा चैप्टर दूंगा, जब एंड में वीडियो खत्म होगी ना तो आपको पूरा चैप्टर फील हो जाएगा। लेकिन मैं इसमें आपको एंड में 3 क्वेश्चन पूछूंगा, ठीक है। सब कुछ पढ़ाने के बाद कितने क्वेश्चन पूछूंगा? 3। अगर आप तीनों के आंसर दे पा रहे हो तो मतलब आपने वीडियो को बहुत ध्यान से, बहुत फोकस होकर सुना है। अगर आप उन तीनों क्वेश्चन के आंसर नहीं दे पा रहे हो तो फिर कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो पूरे चैप्टर को हमें फील करके पढ़ना है और चैप्टर बहुत ज्यादा इजी है। चलिए करते हैं चैप्टर को स्टार्ट। सो हेलो दोस्तों, मैं सुमित ठाकुर। तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल HR academy पर। तो आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 1, जिसका होने वाला है power sharing. तो दोस्तों सबसे पहले वर्ड का मतलब समझो, चैप्टर में क्या लिखा, power sharing. क्या होता है power sharing? तो दोस्तों ज्यादा कुछ नहीं समझना, नॉर्मली समझो। देखो power sharing मतलब होता है पावर का बंटवारा। शेयर मतलब नहीं समझते कि कोई चीज है, कोई खाना है तो उसको हम क्या कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। तो इसी तरीके से हम क्या करते हैं, पावर को शेयर करते हैं। तो इस चैप्टर के अंदर हम दो देशों के एग्जाम्पल लेंगे। कितने देशों के? दो। एक होने वाला है बेल्जियम, एक होने वाला है श्रीलंका। कितने हैं? दो देश। कौन कौन से? बेल्जियम और श्रीलंका। तो देख लो थोड़ा इसके दोनों के स्ट्रक्चर। <coughs> तो ये आपका बेल्जियम होने वाला है, ये श्रीलंका होने वाला है। श्रीलंका को लगभग सब जानते हैं, <coughs> थोड़ी दोस्तों तबीयत खराब है, ठीक है। श्रीलंका को लगभग आप सब जानते हो क्योंकि इंडिया के कहाँ पड़ता है, नीचे। और जो आपका बेल्जियम होने वाला है तो दोस्तों ये यूरोप का देश होने वाला है। कहाँ का होने वाला है? यूरोप का। तो मैप में आपको समझा देता हूँ अच्छे तरीके से। देखो आपको ये वर्ल्ड मैप दिख रहा होगा, वर्ल्ड मैप के अंदर जितना ये वाला एरिया आपको दिख रहा है, कौन सा वाला, देखो आराम से समझाते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये वाला जितना एरिया दिख रहा है ना, सब क्या है, यूरोप। क्या है ये? यूरोप। और देखो यहाँ जो देख रहे हो <coughs> ये क्या है, श्रीलंका। इन्हीं दो देशों के बारे में हमें क्या करनी है, चर्चा। यूरोप के बारे में नहीं, यूरोप में एक देश पड़ता है, इसका नाम क्या है, बेल्जियम। क्या नाम है भाई? बेल्जियम। बोलना अच्छे तरीके से जो भी मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो इन दोनों देशों के बारे में चर्चा करेंगे और पूरे चैप्टर में हम समझेंगे दोस्तों कि अगर आप अपने देश के अंदर पावर शेयर अच्छे से करते हो तो आपका देश आबाद हो जाएगा, और अगर आप power sharing बेकार तरीके से करते हो तो आपका देश बर्बाद भी हो जाएगा, ठीक है। तो दो देशों के बारे में क्लियर करेंगे। एक देश ने power sharing अच्छे से करी, आबाद हो गया। एक देश ने power sharing बेकार करी तो बर्बाद भी हो गया। तो power sharing अच्छे से होनी चाहिए। देखो आपको दिखाता हूं बेल्जियम है कहां। तो ये मैंने खोला यूरोप का मैप। कहां का मैप खोला? यूरोप का। तो ये रहा बेल्जियम दोस्तों, दिख रहा है सबको, दिख रहा है एकदम आराम से। देखो चीजों को फोकस करो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? बेल्जियम। बेल्जियम के ऊपर एक देश दिख रहा होगा जिसका नाम है नीदरलैंड। क्या नाम है? नीदरलैंड। और नीचे दिख रहा होगा फ्रांस। मतलब दोस्तों बेल्जियम के ऊपर क्या पड़ता है? नीदरलैंड, और बेल्जियम के नीचे फ्रांस। समझ लो, फिर बाद में चीजों को समझना इसी से टैग हो जाएगा, बहुत सारा मैप से आधा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। तो मैप समझो, बेल्जियम के ऊपर क्या पड़ता है? नीदरलैंड। बेल्जियम के नीचे फ्रांस। बेल्जियम के ऊपर नीदरलैंड, बेल्जियम के नीचे फ्रांस, और बगल में पड़ता है जर्मनी। क्या पड़ता है? जर्मनी। जी से जर्मनी, जी से कुछ और नहीं, जी से जर्मनी। और इधर पड़ता है लग्जमबर्ग। क्या पड़ता है? लग्जमबर्ग। क्लियर एकदम, जल्दी से बोलो। बेल्जियम के ऊपर नीदरलैंड, अच्छा ठीक है, बेल्जियम के नीचे फ्रांस, बेल्जियम के बगल में जर्मनी। तो बेल्जियम के ऊपर नीदरलैंड, बेल्जियम के नीचे फ्रांस, बगल में जर्मनी। और एकदम बेल्जियम के कोने में, कोने में क्या पड़ता है? लग्जमबर्ग। क्या पड़ता है भाई? लग्जमबर्ग। एकदम यहां तक आपको एकदम क्लियर हो गया होगा दोस्तों। और ये रहा आपका श्रीलंका। <coughs> अब समझो आगे। देखो दोस्तों, सबसे पहले बेल्जियम का हम बेसिक समझेंगे आराम से। बेल्जियम कहाँ है? तो मैंने सबसे पहले आपको बताया बेल्जियम कहाँ का देश है? यूरोप का। कहाँ का देश है? यूरोप का छोटा सा देश है। तो हम कैसे इसको भैया कंपेयर करें, यूरोप का छोटा सा देश है ये तो हम समझ गए, स्मॉल एकदम कंट्री है। देखो बायलैंग्वेज चीज से लेके आराम से समझना है, यूरोप की स्मॉल कंट्री है, ठीक है। उसके बाद इसकी पॉपुलेशन 1.16 करोड़, कितनी है? 1.16 करोड़। इसको कंपेयर कर सकते हैं हम हरियाणा स्टेट से। किससे कर सकते हैं? हरियाणा स्टेट, हरियाणा राज्य से इसको क्या करेंगे? कंपेयर, ठीक है। जितना हमारा हरियाणा राज्य है उतना ही कौन है? बेल्जियम। और दोस्तों मैंने अभी आपको बोला था कि जो मैं बता रहा हूं इसकी बाउंड्री किस किस से टच होती है आपको ध्यान से देखना है। तो यही अब क्वेश्चन है कि इसकी बाउंड्री दोस्तों किस किस से टच होती है। तो हमने देखा था बेल्जियम के ऊपर क्या था? नीदरलैंड। क्या था? नीदरलैंड। क्या था दोस्तों? नीदरलैंड। अच्छा, बेल्जियम के बगल में कौन सा था? बगल में जर्मनी। कौन था? जर्मनी। Very good. Belgium के ऊपर नीदरलैंड, बेल्जियम के बगल में जर्मनी, बेल्जियम के नीचे क्या था? फ्रांस। क्या था? फ्रांस। एकदम याद हो रहा होगा दोस्तों सारी चीजें, फ्रांस। अच्छा दोस्तों मैंने बोला था बेल्जियम के कोने में एक छोटा सा कोने में एक जगह है जिसको हमने बोला लग्जमबर्ग। क्या पड़ता है? <coughs> लग्जमबर्ग। क्लियर हो गया दोस्तों एकदम। ये आपका बेल्जियम का थोड़ा सा क्या था दोस्तों, बेसिक चीजें जो हमें एकदम से क्या हो गई क्लियर। तो आपका 1 मार्क्स में इसमें से कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है कि क्या पॉपुलेशन है, कहाँ का देश है बेल्जियम, किससे कंपेयर कर सकते हो और कौन कौन सी बाउंड्रीज टच होती है। 3 ऑप्शन दे देगा आपको, एक में क्या कर देना है, ये क्लियर है। अब दोस्तों मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि बेल्जियम का हमने मैप देखा तो बेल्जियम का मैप परफेक्ट तो नहीं, कुछ इस टाइप से था, और देखा होगा ऊपर ना, बुक खोलोगे तो ऊपर देखोगे पीले कलर का क्या है, पीला कलर, और नीचे देखोगे तो आपको रेड कलर। ऊपर कैसे दिखेगा, पीला, नीचे रेड। समझ आ रहा है? जैसे मैंने बोला ऊपर की साइड आपको एकदम ये देखो इस टाइप का एकदम पीला कलर दिखेगा। बना देते हैं, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है दोस्तों। ये पीला कलर दिख रहा है, कुछ और मत समझो, पीला कलर है, ठीक है। अब आ जाओ <coughs> रेड पे, रेड बना दूं भाई एकदम। चलो देखो नीचे कैसा है रेड, नीचे कैसा है रेड, अभी दिखाएंगे, टेंशन नहीं लेना बिल्कुल। तो ऊपर पीला नीचे रेड, समझ आ गया भैया एकदम। देखो ऊपर वाला जो इलाका है इसको एक नाम दिया गया है फ्लेमिश। क्या नाम दिया गया है? फ्लेमिश। कौन सा एरिया, ऊपर वाले इलाके को क्या बोलेंगे? फ्लेमिश। तो ये आपका कौन सा इलाका हो गया दोस्तों? फ्लेमिश वाला इलाका हो गया। इस फ्लेमिश वाले इलाके में 59% डच लोग रहते हैं। कौन रहते हैं? डच। कितने परसेंट? 59। कितने परसेंट रहते हैं? 59% कौन रहते हैं? डच। इतना क्लियर है? फ्लेमिश वाले इलाके में 59% डच रहते हैं। नीचे एक इलाका है जिसको हम बोलते हैं वेलोन। कौन सा इलाका है? वेलोन। इसमें क्या है दोस्तों, फ्रेंच लोग रहते हैं। कौन रहते हैं? फ्रेंच लोग। तो फ्रेंच यहाँ पे रहते हैं दोस्तों 40%। कितने परसेंट रहते हैं? 40। ठीक है दोस्तों, तो 59 और 40, 1% कम पड़ रहा है। तो 1% है, कोने में देखोगे आपको नीले कलर का चीजें दिखेगा, ऐसे कलर का, थोड़ा सा ऐसे कलर का आपको चीजें दिखेगा। यहाँ पे 1% रहते हैं जर्मनी। कौन रहते हैं? जर्मनी। 1% कौन रहते हैं यहाँ पे? जर्मनी लोग। तो हमने पहले बेसिक समझा यूरोप का, उसका बेल्जियम का। फिर हमने पढ़ा कि बेल्जियम का भाई सोशल स्ट्रक्चर क्या होता है। सोशल स्ट्रक्चर मतलब वहां पे कौन कौन टाइप से लोग रहते हैं। जैसे इंडिया के अंदर हिंदू लोग रहते हैं, मुस्लिम लोग रहते हैं, ऐसे रहते हैं ना। तो वहां पे डच भाषी लोग और नीचे फ्रेंच भाषी लोग। ऊपर 59% डच भाषी लोग कौन से इलाके में रहते हैं? तो फ्लेमिश इलाके में। और आपसे कोई पूछे नीचे वाला इलाका कौन सा है? वेलोन वाला इलाका। कितने परसेंट फ्रेंच रहते हैं? तो 40%। कितने परसेंट? 40%। और बगल में कोने में जर्मनी लोग रहते हैं, कितने परसेंट? 1%। एकदम यहां तक मैं मान लू कि सबको आ गया, एकदम मान लू दोस्तों। फोटो खींच लो इसकी फास्ट, एकदम एकदम स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी फोटो खींचो इसकी। क्लियर? अब देखो दिख रहा है पीला कलर। पीला कलर से तुरंत याद आएगा। पीले कलर से क्या याद आएगा दोस्तों? फ्लेमिश वाला इलाका। कौन सा? फ्लेमिश। समझ आ रहा है? डच यहाँ पे लोग रहते हैं। और यहाँ पे वेलोन वाला जो इलाका है उसमें कौन है? फ्रेंच लोग। समझ आ गया? ऊपर वाले में डच, नीचे वाले में फ्रेंच। क्लियर है एकदम अच्छे तरीके से। और बगल वाले में कौन रहते हैं? जर्मनी। कौन रहते हैं बगल वाले में? ठीक है, जर्मनी। और आपको क्लियर हो रहा होगा वहां पे वो श्रीलंका है। ठीक है, इतना क्लियर है। अब आगे आओ, देखो यहाँ पे थोड़ा गलत दर्शाया गया है, ठीक है। वेलोन वाला इलाका जो है वो फ्रेंच वाला, लेकिन यहाँ पे रेड था, यहाँ पीला था, तो ये कंफ्यूजन होना आपको ये देखना है बस, ठीक है। तो यहाँ पे नहीं जाना है। अब ध्यान से देखो दोस्तों, अब देखो आपको कैसे परछाई दिखेगी वो सबकी, एकदम क्लियर। मान लो एकदम क्लियर है, मिटा दो इसको, ये इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करो फास्ट, ठीक है। चलो अब समझो, अब पढ़ेंगे बेल्जियम का सोशल स्ट्रक्चर। क्या पढ़ेंगे? Social structure. 59%, जल्दी फास्ट। 59% कौन थे? डच। दोस्तों एकदम फास्ट, 59% डच कौन से वाले इलाके में? फ्लेमिश। कौन से इलाके में? फ्लेमिश, ठीक है। 40% फ्रेंच, 40% कौन है? फ्रेंच। कौन से वाले के इलाके में? वेलोन। कौन से वाले इलाके में? वेलोन, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। 1% कौन थे? जर्मनी। 1% कौन थे भाई? जर्मनी। दोस्तों आराम से समझना, एकदम दिक्कत नहीं लेना, भागना नहीं है। जर्मनी क्लियर हुआ। अब दोस्तों इसके इंडिया के अंदर दिल्ली कैपिटल है तो बोलोगे हाँ, तो बेल्जियम की भी कोई ना कोई कैपिटल होगी ना, तो बेल्जियम की कैपिटल थी ब्रूसेल। कौन थी? ब्रूसेल, ठीक है। तो ये ब्रूसेल जो था, यहाँ पे चीजें अलग थी, यहाँ पे चीजें क्या थी? अलग। ब्रूसेल के देखो पूरे बेल्जियम के अंदर सोशल स्ट्रक्चर में 59% डच, 40% फ्रेंच, 1% जर्मनी। ब्रूसेल में ऐसा नहीं था, ब्रूसेल में 80% फ्रेंच थे। यहाँ फ्रेंच कम है और यहाँ 80% कौन हो गए? फ्रेंच। पहला क्वेश्चन आ रहा है, जो तीन क्वेश्चन की बात करें थी, पहला आ रहा है 20% कौन थे? डच। फर्स्ट क्वेश्चन यही है, इसको पहले ना जल्दी इसको स्क्रीनशॉट लो और जल्दी से फोटो खींचो। मैंने बोला पूरे बेल्जियम का सोशल स्ट्रक्चर में 59% डच, 40% फ्रेंच, 1% जर्मनी। लेकिन बेल्जियम की कैपिटल थी जिसका नाम था ब्रूसेल, वहां 80% फ्रेंच लोग हैं, 20% डच लोग हैं। क्लियर हो गया एकदम क्लियर। इसको एक स्क्रीनशॉट मारो फास्ट एकदम। अब आओ एक बार ऊपर। अब देखो ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपकी सोच, आपका दायरा कि आप पॉलिटिकल को किस हिसाब से पढ़ते हो, आप पॉलिटिकल को किस हिसाब से सोचते हो, वो बताएगा। समझ आ रहा है? तो देखो ऊपर वाले इलाके में क्या बोला था हमने, फास्ट एकदम बताओ कौन सा इलाका है? फ्लेमिश। कौन सा इलाका है? फ्लेमिश। कितने परसेंट डच रहते हैं? 59। कितने परसेंट? 59। नीचे वाला इलाका वेलोन, कितने परसेंट फ्रेंच रहते हैं? 40%। बगल में 1% जर्मनी। ये तो याद हो गया होगा, हम कह रहे हैं वीडियो पूरी याद हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब दे दो, मान जाऊंगा तुम बहुत अच्छे चीजें पढ़ रहे हो, अच्छे चीजें क्लियर हो रही है। राजधानी ब्रुसेल, राजधानी है ना भाई, राजधानी क्लियर हो रहा है, राजधानी ब्रुसेल। अब तुम ये बताओ ये राजधानी पड़ कहाँ रही है, कहाँ पड़ रही है? फ्लेमिश वाले इलाके में। फ्लेमिश वाले इलाके में पड़ रही है। 59% फ्लेमिश में कौन है? डच। तो यहाँ पे ज्यादा लोग कौन होने चाहिए? डच। ज्यादा कौन होने चाहिए? डच होने चाहिए। लेकिन दोस्तों अभी हमने पढ़ा कि ब्रुसेल के अंदर 80% फ्रेंच है और 20% डच है। क्यों 80% फ्रेंच 20% डच? ये फ्रेंच ज्यादा कैसे हो गए ऊपर और डच कम कैसे हो गए ऊपर? बल्कि ये तो डच वाले इलाके में पड़ता है, डच वाले लोग ज्यादा होने चाहिए। कमेंट में इसका आंसर दें, देखता हूं कौन बच्चा कमेंट में इसका आंसर दे देता है। वो बच्चा आंसर नहीं देगा जो अकेडमी पढ़ता है, ठीक है, उसको पढ़ा चुका हूं तो उसको उसका आंसर पता है। तो नए बच्चे जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं वही सिर्फ इसका आंसर देंगे जिन्होंने फर्स्ट टाइम में से <coughs> ये चैप्टर पढ़ा है, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। अभी दो क्वेश्चन हो रहे हैं, वो भी झेल के जाना है।
चलिए बेल्जियम वाला दोस्तों एकदम आपको एकदम ओके तरीके से <coughs> क्लियर। सबसे पहले हमने बेसिक पढ़ा, फिर हमने सोशल स्ट्रक्चर, ठीक है, सामाजिक बनावट समझी। अब हम समझेंगे कि दोस्तों क्या क्या आगे चीजें होने लग गई। तो दोस्तों क्या होता है 90, 50 और 60। अब दौर आता है लड़ाई का। 90, 50 और 60 में दोनों के बीच तनाव स्टार्ट हो जाते हैं, मर्द और लुगाई की तरह लड़ने लग जाते हैं। कौन कौन? डच लोग और फ्रेंच लोग, दोनों में वर्सेस वर्सेस क्या हो जाता है, वर्सेस वर्सेस तनाव। डच बुरा मान जाता है, फ्रेंच बोलता है मैं भी बुरा मानूंगा, दोनों के बीच लड़ाई होती है, दोनों एक दूसरे से दूर दूर होने लगते हैं। अब डच चाहता है पूरे बेल्जियम पे मेरा कंट्रोल हो, फ्रेंच चाहता है पूरे बेल्जियम पे मेरा कंट्रोल हो, तो दिक्कत हो गई, दोनों में लड़ाई हो गई। अब यहाँ पे होगी power sharing. अभी तक कोई power sharing नहीं है, अब power sharing होगी। और यहाँ जो power sharing होगी, अच्छी power sharing होगी, इसलिए है बेल्जियम की समझदारी। नीचे समझो आराम से, 1950-60 में लड़ाई स्टार्ट हो गई। अब देखो दोस्तों क्या होता है, जैसे 50-60 में तनाव और लड़ाई स्टार्ट हो जाती है तो 1970 से 93, 70 से 93, रटना नहीं है, 1905-60 में लड़ाई स्टार्ट हुई, लड़ाई स्टार्ट हुई डच और फ्रेंच के बीच। 70 से 93 में इस लड़ाई को सुलझाने के लिए संविधान में चेंज करा गया। संविधान में क्या करा गया? चेंज। और कितने चेंज करे? 4। कितना लिखा है? 4। कितने संविधान में चेंज हुए? 4। ये जब 4 चेंज संविधान में करे गए तो अब बताओ, इतनी आसान लैंग्वेज में मैं आपको समझा रहा हूँ, बट ये आसान लैंग्वेज वहां लिखनी तो नहीं है। 4 संशोधन, 4 क्या करे? संशोधन। क्या करे? 4 संशोधन। संशोधन को इंग्लिश में बोलते हैं अमेंडमेंट। क्या बोलते हैं दोस्तों? अमेंडमेंट। क्या बोलते हैं? अमेंडमेंट। वर्ड भी सीखो, एग्जाम में लिखना है, मैम खुश हो जाएगी जब अमेंडमेंट, मैम सर अमेंडमेंट लिख दोगे तो। आपको लिखना है कि 1950 से 60 <coughs> में दोनों के बीच तनाव, एक स्ट्रेस स्टार्ट हो जाता है, और 70 से 93 के बीच इस जो तनाव है इसको खत्म करने के लिए बेल्जियम की सरकार पावर शेयर करती है और 4 चेंजेस करती है अपने संविधान में। कितने चेंजेस करती है? 4। तो 1 मार्क्स का क्वेश्चन बन जाएगा, 70 से 93 में कितने चेंजेस हुए? 4। इसे ही बोला गया बेल्जियम की समझदारी। क्या बोला गया दोस्तों? बेल्जियम की समझदारी। क्या बोला गया? बेल्जियम की समझदारी। यही अब हम पढ़ेंगे दोस्तों, यही क्या करेंगे अब पढ़ेंगे कि बेल्जियम की समझदारी क्या थी। तो बेल्जियम की समझदारी थी 4 संशोधन करना, विजडम, ठीक है, 4 संशोधन करना। तो ये 4 संशोधन क्या करे, ऐसा क्या कर दिया बेल्जियम की सरकार ने कि दोनों की लड़ाई बंद हो गई, फ्रेंच और डच की। तो ये हम पढ़ेंगे फास्ट, एकदम इसको स्क्रीनशॉट मारो, एकदम क्लियर हो रहा है एकदम दोस्तों, चीजें अच्छे से हो रही है। चलो अब आओ बेल्जियम की समझदारी। तो समझदारी क्या थी दोस्तों? 4 चेंज, चेंज नहीं बोलेंगे अब से, बोलेंगे हिंदी वाले संशोधन, इंग्लिश वाले अमेंडमेंट। 4 अमेंडमेंट, 4 संशोधन हुए। कब हुए थे? 70 से 93, 70 से 93। Very good. अब हम समझेंगे क्या संशोधन करा भाई। तो देखो सबसे पहला इन्होंने काम करा, सबसे फर्स्ट काम इन्होंने करा मिनिस्टर इक्वल, मिनिस्टर इक्वल। अच्छा क्या मिनिस्टर इक्वल भैया समझ नहीं आया। इसका मतलब है 50% मिनिस्टर रहेंगे फ्रेंच के, 50% मिनिस्टर रहेंगे डच के। अब बताओ अगर डच कोई रूल लागू करना चाहे डच कोई रूल लागू करना चाह रहा है लेकिन वो फ्रेंच के लिए अच्छा नहीं है, पास ही नहीं हो पाएगा। पास करने के लिए 51% चाहिए, पास ही नहीं हो पाएगा रूल, वो डालेंगे ही नहीं वोट। दोनों के लिए अगर वो रूल अच्छा होगा तो वो पास हो जाएगा। समझ लो आराम से। मिनिस्टर इक्वल, पहला दिमाग तो कितना लगा है, डच के मिनिस्टर फ्रेंच के, करो लड़ाई। अगर रूल पास करना है दोनों को मानना पड़ेगा, और दोनों की अच्छाई होगी तो दोनों मान जाएंगे, तो रूल वही पास होगा, मतलब एक का कब्जा नहीं हो पाएगा, दोनों का कब्जा रहेगा पूरे देश पे। ये दिमाग लगाया। दूसरा संशोधन क्या करा भाई, तो हर जगह एक सरकार होती है जिसको बोलते हैं केंद्र सरकार। जैसे अभी भारत के अंदर बीजेपी चल रही है तो वहां भी कोई केंद्र सरकार होगी। तो केंद्र सरकार ने लगाया दिमाग। क्या लगाया दोस्तों? दिमाग। केंद्र सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट। कौन? Central government. अच्छा भैया क्या दिमाग लगाया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, ऐसा क्या कर दिया सेंट्रल गवर्नमेंट ने? सेंट्रल गवर्नमेंट ने दोस्तों क्या करा, दो एरियाज में, या हम बोल सकते हैं दो एरियाज या दो रीजनल, ठीक है, दो क्षेत्रीय सरकार, ठीक है, क्या बोल सकते हैं हम? क्षेत्रीय सरकार। केंद्र सरकार ने क्षेत्रीय सरकार, क्षेत्र माने तुम्हें नॉर्मल लगता है रीजनल कोई भी, ठीक है, कोई भी रीजनल जगह, तो क्षेत्रीय सरकार को पावर डिवाइड कर दी। अच्छा क्षेत्रीय सरकार, याद करो दो इलाके बटे हुए थे, फ्लेमिश और डच। तो केंद्र सरकार ने दोस्तों क्या करा, दो एरियाज में पावर डिवाइड कर दी। कितने एरिया में? दो। एक किसका था? फ्लेमिश। किसका था? फ्लेमिश। दूसरा किसका था? डच। लो भाई, देश पे कंट्रोल होता जा रहा है दोनों का, कोई एक का कंट्रोल नहीं हो रहा है। समझदारी देखो कितनी तगड़ी दिखाई है। और इन्होंने क्या करा, तीसरा काम, ब्रुसेल में सरकार अलग थी, ब्रुसेल में सरकार अलग थी, तो कैपिटल जो थी इनकी, तो कैपिटल के अंदर भी तो इनको वर्चस्व इक्वल करना पड़ेगा। तो कैपिटल के अंदर भी इन्होंने वर्चस्व दोनों का क्या कर दिया, बराबर। वर्चस्व मतलब होता है डोमिनेंस। क्या होता है? डोमिनेंस। हिंदी इंग्लिश वालों दिक्कत नहीं लेना। वर्चस्व का मतलब क्या होता है? डोमिनेंस। लो बढ़िया काम करते तीन, भैया चार है तो तीन ही है ना, चौथा बता रहा हूँ, तीन काम हो गए। चौथा इन्होंने बढ़िया काम करा, इन्होंने गवर्नमेंट बनाई जिसका नाम था कम्युनिटी गवर्नमेंट। क्या नाम था? क्या नाम था भाई? Community government. क्या नाम था? Community government. ये गवर्नमेंट इन्होंने बनाई और ये गवर्नमेंट दोस्तों तीन चीज पे काम करेगी। कितने चीज पे? तीन चीज। पहला काम करेगी एजुकेशन, जो मेन चीज होती है, देखो कैसे धप्पा करा इन्होंने, मेन चीजों पे धप्पा करा, एजुकेशन। दूसरा काम करेगी कल्चर। किस पे काम करेगी? कल्चर। एजुकेशन, कल्चर, और तीसरा लैंग्वेज। किस पे काम करेगी? लैंग्वेज। पूरे देश की मेन चीज पे दो बंदों का कंट्रोल थमा दिया, डच का और फ्रेंच का। करो लड़ाई, क्या करोगे? कर लेगा कोई कब्जा? दोनों का ही कब्जा रहा किसके ऊपर? बेल्जियम के ऊपर। दोनों ही कब्जा कर सके, समझ आ रहा? अकेले किसी से कब्जा नहीं हो पाया। तो ये बेल्जियम की समझदारी थी, बेल्जियम ने समझदारी दिखाई, चीजों को बचा लिया और बेल्जियम आबाद हो गया। लेकिन सेम काम सेम जगह श्रीलंका में भी स्टार्ट हुआ था, अभी पढ़ेंगे कहानी, श्रीलंका बर्बाद हो गया। तो वही समझेंगे, इसको नोट करो एकदम फास्ट। एजुकेशन शिक्षा दोस्तों, कल्चर संस्कृति, लैंग्वेज भाषा। हिंदी वालों को लिख दूं कोई दिक्कत नहीं है, भाषा लिख लीजिए आराम से। इसको बोलते हैं संस्कृति। क्या बोलते हैं? संस्कृति। देश की मेन भाषा होती है, संस्कृति होती है, और शिक्षा क्या होती है? शिक्षा।
और दोस्तों कम्युनिटी गवर्नमेंट को बोलते हैं सामुदायिक सरकार। क्या बोलते हैं? सामुदायिक सरकार। एकदम इजी है चैप्टर, कोई दिक्कत की बात नहीं, एक बार रिवीजन मरवा देंगे, आधा चैप्टर खत्म हो गया है दोस्तों। एकदम नोट करो इसको फास्ट। चलते हैं आगे, एकदम क्लियर हो गया। अब पढ़ेंगे श्रीलंका। श्रीलंका का पहले बता दो, हमने पहले बेल्जियम का बेसिक पढ़ा जिसमें हरियाणा राज्य वगैरह से कंपेयर करा, पॉपुलेशन पढ़ी, उसके बाद सोशल स्ट्रक्चर पढ़ा, फ्लेमिश वाला 59% डच, वेलोन वाला 40% फ्रेंच, ठीक है, और आपका ब्रुसेल के अंदर अलग सरकार थी, ठीक है, 80% कौन थे? फ्रेंच, 20% कौन थे? डच लोग, और इधर कोने की साइड जब में था 1% वो था। फिर हमने चार संशोधन पढ़े, पहले संशोधन मिनिस्टर इक्वल, दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट दो एरिया में पावर दे दी, फ्लेमिश और वेलोन, और तीसरा अलग से क्या कर दिया उन्होंने, जो ब्रुसेल थी कैपिटल उसमें दोनों का वर्चस्व रखा, और चौथा उसने क्या करा दोस्तों, कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई जो जिसमें भी उसमें भी दोनों का उसने वर्चस्व रखा, ठीक है, जो तीन चीजों पे काम करेगी, कल्चर, लैंग्वेज और एजुकेशन। अब किसके बारे में बात करते हैं? श्रीलंका। श्रीलंका आजाद हुआ 1948 में, हमारे एक साल बाद आजाद हो गया था कौन? श्रीलंका। और उस टाइम पे इसकी इकोनॉमी बहुत बूस्ट कर रही थी खतरनाक तरीके से। आज इतना बर्बाद हो चुका है कि श्रीलंका चाइना की गोद में तो बैठता हो तो बात अलग है, ठीक है, पूरा बर्बाद हो चुका है। चाइना इसको दबा के फंडिंग करता है, चाइना ने इस पे इतना कर्ज कर दिया है बहुत ज्यादा। तो 1948 में क्या हो गया था दोस्तों, आजाद हो गया था। और ये भारत के आपको पता है छोटा सा आइलैंड है, ठीक है, छोटा सा क्या है, आइलैंड। अब समझते हैं आराम से श्रीलंका को। और इसमें हमेशा दोस्तों लोकतंत्र बना रहा है। भारत के बाद दक्षिण एशिया में एक ऐसा देश है शुरुआत से 1947 से 1948 से लेके लोकतंत्र चीजें यहाँ पे बनी रही है। अब यहाँ के सोशल स्ट्रक्चर की बात करो भाई, <coughs> सामाजिक बनावट, तो यहाँ के सोशल स्ट्रक्चर में 74% कौन थे आपके? सिंगली लोग। कौन थे? सिंगली। कौन थे भाई? सिंगली। अब आप बोलोगे यार, अब देखो हम जब पढ़ रहे थे किसके बारे में, बेल्जियम के बारे में, तो बेल्जियम के अंदर दोस्तों डच भाषा, फ्रेंच भाषा, वो भाषा बोली जाती थी, और वो भाषा समझ रहे, देखो एक चीज, अब देखो कितने अच्छे से आपको चीजें क्लियर होगी, रटना नहीं है। ये आपको बेल्जियम दिख रहा है, ऊपर नीदरलैंड, नीचे फ्रांस। बेल्जियम के ऊपर वाले इलाके में कौन सी भाषा बोली जा रही है? डच। रटना नहीं है, डच भाषा इसलिए बोली जा रही है ऊपर वाले इलाके में क्योंकि नीदरलैंड में एक भाषा बोली जाती है, इसको बोलते हैं डच। तो डच भाषा नीदरलैंड में बोली जा रही है, तो इन्फ्लुएंस होके बेल्जियम के ऊपर वाले इलाके में कौन सी भाषा बोली जा रही है? डच। अब तुम्हें नीचे वाला समझ आ गया। फ्रांस में एक भाषा बोली जाती है फ्रेंच, अरे फ्रांस की भाषा क्या है? फ्रेंच। इसी कारण बेल्जियम के नीचे वाले हिस्से में कौन सी भाषा बोली जाती है? फ्रेंच। इन्फ्लुएंस होके बोला जा रहा है भाषा, ये नहीं बेल्जियम की खुद की कोई भाषा ही नहीं है। बगल में जर्मनी पड़ता है, 1% क्या बोली जाती है? जर्मन। खत्म, कुछ नहीं रटना। तो दोस्तों इन्फ्लुएंस होके क्या बोली जा रही है भाषा। लेकिन श्रीलंका में ऐसा नहीं है। श्रीलंका की अपने मूल निवासी है जिनका नाम क्या है? सिंगली। क्या नाम है? सिंगली। 74% सिंगली है, 18% वहां तमिल है। 18% क्या है? तमिल। 18% में से 15% तमिल कहाँ के है? अरे तमिल लोग हैं, तमिल से, ठीक है। 18% में से 15% तमिल कहाँ के हैं? श्रीलंका के। और 13% तमिल कहाँ के हैं? श्रीलंका के। 13% तमिल कहाँ के? श्रीलंका। और 5% तमिल गए हैं इंडिया से। कहाँ से गए हैं? इंडिया से। अब इंडिया से तमिल कैसे चले गए? तो इस क्वेश्चन का आंसर जवाब देना, समझ आया? इंडिया से तमिल कहाँ चले गए, क्या चले गए तमिल लोग? समझ आ गया? 13% और 5%। 5% कहाँ के? इंडिया के। 13% कहाँ के? श्रीलंका के। और 7% ईसाई। 7% कौन है? ईसाई, क्रिश्चियन धर्म वाले, ठीक है, ईसाई धर्म। अब देखो ये टोटल जब कनेक्ट करोगे ना तो आपको बुक पे डाटा ही है, ये टोटल 99% मिलेगा, 100% नहीं मिलेगा। 1% फिर हम अदर लिख देते हैं, जब चीजें 99% होती है तो 1% अदर लिख दो, ठीक है। तो टोटल कितना है? 99%। अब ये जो मूल निवासी है वहां के सिंगली, ये इनसे लड़ाई करते रहते हैं। वहां अभी लड़ाई होती थी Dutch French, Dutch French, Dutch French, यहाँ भी लड़ाई होगी Sinhala Tamil, Sinhala Tamil, Sinhala Tamil. Basic clear है एकदम, फिल्म चल रही है पूरी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 1948 में <coughs> आजाद हुआ, छोटा सा आइलैंड है, ठीक है, जो इंडिया के नीचे 1948 से लोकतंत्र बना हुआ है, आज तक कोई दिक्कत की बात नहीं है। सोशल स्ट्रक्चर पे 74% सिंगली, 18% तमिल, 18% में से 13% कहाँ के तमिल? श्रीलंका के, और 5% भारत के। 13% श्रीलंका, 5 भारत, 13 श्रीलंका 5 भारत, 13 श्रीलंका 5 भारत, और उसके बाद 7% वहां कौन है? ईसाई। एकदम क्लियर, सारा चीजें क्लियर है। चलो दोस्तों अब एक चीज आप बताओ, तनाव यहाँ भी स्टार्ट होगा सेम टाइम दोस्तों, कोई गड़बड़ नहीं। 1950 to 60 तनाव क्या हुए? शुरू। जब तनाव शुरू हुए तो वहां दिखाई दी बेल्जियम ने समझदारी, लेकिन श्रीलंका समझदारी नहीं दिखा पाया। श्रीलंका ने मूल निवासियों को बढ़ावा देना स्टार्ट कर दिया। किनको? सिंगली, जो कितने परसेंट थे? 74%। तो 1956 एक डेट आती है 1956। इस वक्त क्या करते हैं सिंगली जो होते हैं ना, सिंगली भाषा को, कौन सी भाषा को? सिंगली लैंग्वेज। सिंगली लैंग्वेज को ये ऑफिशियल लैंग्वेज बना देते हैं। कौन सी लैंग्वेज? ऑफिशियल। ऑफिशियल लैंग्वेज का मतलब है दोस्तों, ऑफिशियल लैंग्वेज यानी राज्य भाषा। कैसे बना देते हैं? राजभाषा। राजभाषा बोल सकते हैं हम, जिसमें काम होता है राजभाषा। जैसे हमारी राजभाषा हिंदी इंग्लिश, समझ आ रहा है, तो ऐसे राजभाषा बना दिया किसको? सिंगली को। अब तुम बताओ तमिल को बुरा नहीं लगेगा कि तुम अपना अपना कर रहे हो सब कुछ? और देखो ये नहीं करा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट उन्होंने क्या करा, अच्छी शिक्षा, अच्छी एजुकेशन, अच्छी शिक्षा सिर्फ किसको मिलेगी? गुड एजुकेशन सिर्फ किसको मिलेगी? सिर्फ और सिर्फ सिंगली को, तमिल के लिए कुछ नहीं। गवर्नमेंट जॉब, किसकी बात कर रहा हूँ? गवर्नमेंट जॉब सिर्फ सिंगली, अपॉर्चुनिटी अवसर सिर्फ सिंगली, सब कुछ किसके लिए रख दिया? सिंगली के लिए। अब बताओ तमिल किलसेगा नहीं किलसेगा? तमिल लोग किलसेगा। तमिल लोगों ने बोला छोड़ेंगे नहीं तुम्हें, उन्होंने अपना एक संगठन बना लिया। तमिल लोगों ने क्या करा, अपना एक संगठन बनाया जिसका नाम था लिट्टे। क्या नाम था? लिट्टे। क्या नाम था? लिट्टे। इसको दोस्तों बनाया गया 1980। कब बनाया? 1980। ये एक्स्ट्रा नॉलेज देना सीख लो कैसे बर्बादी स्टार्ट हो गई है श्रीलंका की और क्यों power sharing ना होने से चीजें खराब हो रही है। <coughs> लिट्टे बनाया, कब बनाया? 1980। लिट्टे की जो फुल फॉर्म है दोस्तों ये याद रखनी है। लिट्टे की फुल फॉर्म बहुत आसान है, एल से हो जाएगा लिबरेशन। क्या हो जाएगा? लिबरेशन, लिबरेशन टाइगर। क्या हो जाएगा? Liberation tiger of Tamil Eelam. क्या हो जाएगा? Liberation tiger of Tamil Eelam, liberation tiger of Tamil Eelam. ये एकदम आपको क्लियर रखना है, liberation tiger of Tamil Eelam, एकदम क्लियर। 1980 में संगठन बनता है। ये संगठन ऐसा हाहाकार मचा देता है श्रीलंका के अंदर, पूरे श्रीलंका को बर्बाद कर देता है, उसकी इकोनॉमी इतनी डाउन कर देता है। अपनी एक पैरेलल आर्मी, समझो भाई, अपनी आर्मी बना लेता है। ये आतंकवादी संगठन बाद में घोषित करते हैं श्रीलंका वाले, इतनी आर्मी बनाता है और सिंगलियों को मारना स्टार्ट करता है और बहुत खतरनाक तरीके से श्रीलंका बर्बाद होने के कगार पे आ चुका था। समझ आ गया एकदम, ये क्लियर है बेटो दे भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चले आगे की तरफ। अब यहाँ आपको एक फोटो दिख रही होगी, ये बना हुआ है बाघ। क्या बना हुआ है? बाघ। यही दोस्तों फ्लैग था किसका? लिट्टे का, लिबरेशन टाइगर ऑफ तमिलनाडु का फ्लैग। और यही थे प्रभाकरन, कौन? जो आपके हेड थे, किसके? लिट्टे के हेड। क्लियर हो गया, लिट्टे के हेड थे। अब देखो क्या हुआ, ये चीजें समझ आ गई आपको। लिट्टे संगठन कब बना? 1980। कब बना? 1980। कब बना था भाई? 1980। Full form liberation tiger of Tamil Nadu. इन लोगों ने बोला, इनकी कुछ डिमांड्स थी, इनकी क्या पढ़ेंगे अब? डिमांड। क्या पढ़ेंगे? डिमांड। डिमांड यानी मांग। डिमांड्स क्या थी? तो दोस्तों इसकी डिमांड थी कि हमारी भी लैंग्वेज को क्या बनाओ? राजभाषा यानी ऑफिशियल लैंग्वेज। हमारी लैंग्वेज को क्या बनाओ? ऑफिशियल लैंग्वेज यानी राजभाषा बनाओ पहले ये। और इसने बोला ये नहीं बना पा रहे, और भी बोला कि हमें भी अपॉर्चुनिटी दो, हमें भी अवसर दो, आप लिख सकते हो बना बना के। लेकिन इसने ये बोलने के बाद बोला कि आप कुछ नहीं कर सकते, तो श्रीलंका आपको पता है। इसने बोला नॉर्थ, देखो हमेशा हमारा सीधा हाथ ईस्ट होता है, ये क्या है? ईस्ट, कभी कंफ्यूज नहीं होना, सीधा हाथ क्या है? ईस्ट। तो नॉर्थ और ईस्ट, इसने बोला नॉर्थ ईस्ट पार्ट को दे दो, नॉर्थ ईस्ट पार्ट को अलग कर दो। तो डिमांड क्या थी? नॉर्थ ईस्ट पार्ट अलग। अगर आप ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं बना सकते तो नॉर्थ ईस्ट पार्ट की इसने क्या करी? डिमांड करी। दोस्तों चीजें क्लियर हो गया। अब बताओ ये सब देखते हुए श्रीलंका की सरकार कुछ करेगी? श्रीलंका की सरकार ने क्या करा, इसको बोल दिया आतंकवादी संगठन। क्या बोल दिया? आतंकवादी संगठन। जैसे ही बोला दोस्तों आतंकवादी संगठन, मतलब आतंकवादी बन गया है। अब क्या करा, प्रभाकरण को मार दिया। प्रभाकरण जो हेड थे, प्रभाकरण को क्या कर दिया? मार दिया। और ये प्रभाकरण को मारा 2009। कब मारा? 2009। जैसे प्रभाकरण को 2009 में मारा दोस्तों, लिट्टे एकदम खत्म हो गया। अब ये नॉर्मल चीजों की डिमांड करते, ज्यादा चीजों की डिमांड नहीं करते। समझो डच और फ्रेंच में भी लड़ाई थी, लेकिन बेल्जियम ने कर दिया बराबर।
सेम लड़ाई स्टार्ट हुई थी और श्रीलंका देख रहा है कि बेल्जियम में डच और फ्रेंच की लड़ाई सुधर रही है पावर शेयर करने से, तो श्रीलंका ने पावर शेयर क्यों नहीं करा? सेकंड क्वेश्चन दोस्तों, श्रीलंका ने क्यों नहीं करा power sharing, क्या कारण था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यही है, वो एंड क्वेश्चन है जो मैं आपसे पूछ रहा था। पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा सबसे पहले, फिर दूसरा क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा कि तमिल, वो जो भारतीय तमिल कैसे चले गए श्रीलंका के अंदर, और तीसरा क्वेश्चन यही है। अगर आप इस तीसरे क्वेश्चन का जवाब दे रहे हो तो बहुत अच्छे से आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हो और आप चीजों को फील करके पढ़ रहे हो, और आपने 9th में अच्छे से 6 to 9 बहुत अच्छे से पढ़ी पॉलिटिकल साइंस, क्योंकि इसका आंसर नहीं बता सकते आप, ये मेरा क्वेश्चन है, अगली क्लास में इसका आंसर बताऊंगा। ये पूछे एग्जाम में नहीं पूछेगा आंसर, लेकिन आप पॉलिटिकल को पढ़ रहे हो तो पॉलिटिकल को फील करके पढ़ो, समझो क्या है, what is political science, political science है क्या। चैप्टर पढ़ने से क्या होगा, चैप्टर पढ़ के निकाल दो क्या होगा उससे, लेकिन अगर इस आंसर को बता रहे हो तो आप एकदम समझ रहे हो चीजों को, आप सच में उस सिचुएशन को फील कर पा रहे हो जो उस टाइम चल रही थी, कि भाई उस टाइम ऐसी चीजें चल रही थी, क्या हो रहा था उस टाइम पे, एकदम से चीजें पता लग रही है। तो दोस्तों एकदम फील करके पढ़ो, ठीक है ना। इसका आंसर मुझे कमेंट में बताओ, देखता हूँ कौन बच्चा इसका आंसर मुझे बता देता है, एकदम मजा आ जाए किसी ऑनलाइन बच्चे ने इसका आंसर बता दिया तो। चलो ये क्लियर हो गया सबको कि बेल्जियम की सरकार, और सॉरी श्रीलंका की सरकार कुछ नहीं कर पाई और चीजें बर्बाद हो गई। अब मैं बोल रहा हूँ why power sharing important, power sharing क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? दो चीज पता लग गई, जितने भी सोशल ग्रुप्स हैं, क्या बोला मैंने, जितने भी सोशल ग्रुप, सोशल ग्रुप मतलब समझ रहे हो, सामाजिक समूह, ग्रुप, सोशल मतलब क्या होता है, सामाजिक, सोशल मतलब सामाजिक, और ग्रुप मतलब समूह, ग्रुप मतलब समूह। जितने भी सामाजिक समूह है दोस्तों, जैसे हिंदू मुस्लिम, ये सब क्या है, सामाजिक समूह, इनके बीच आपको भेदभाव को कम कर सकते हो। क्या कर सकते हो, भेदभाव, लड़ाई झगड़े, इसको आपको कम करना है तो आपको power sharing करनी पड़ेगी। डच और फ्रेंच ने power sharing करी, बेल्जियम ने power sharing करी, चीजें संभल गई, श्रीलंका ने नहीं करी, बर्बाद हो गई। तो power sharing सोशल ग्रुप के बीच बैलेंस बनाना, भेदभाव को कम करना है, बैलेंस बहुत अच्छा वर्ड है दोस्तों, बैलेंस बनाना, क्या बनाना, बैलेंस, ठीक है, समन्वय, बैलेंस। अगर इसको बनाना है <coughs> तो आप क्या करो, power sharing करो पहला। और दूसरा दोस्तों, अगर आप power sharing कर रहे हो तो एक बंदे के हाथ में पावर है, और जब पावर एक बंदे के हाथ में होती है तो डेमोक्रेसी नहीं होती, वो या तो राजतंत्र होगा या तो मोनार्की सिस्टम होगा। तो लोकतंत्र, डेमोक्रेसी को अगर स्टैब्लिश करना है, किसको, डेमोक्रेसी को, अगर लोकतंत्र को बचाए रखना है दोस्तों, लोकतंत्र की स्थापना करनी है, लोकतंत्र को स्टैब्लिश करना है, तो दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट है क्या, power sharing. तो दोस्तों चैप्टर फील हो रहा होगा, अच्छे से समझ आ रहा होगा, यहाँ तक एकदम समझ आ गया। अब लास्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके यूटी में भी आपको देखने को मिलेगा और बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, 98% ये क्वेश्चन यूटी में फंसता है, लेकिन मैं आपको इस चैप्टर से ओनली 5 क्वेश्चन बताऊंगा, 5 से 6, लास्ट 6।
उसी में से 2-3 क्वेश्चन यूपी में फंसेगा। तो अगली वीडियो के लिए रेडी रहे, अगली वीडियो के लिए जरूर। जब बोल रहा था चैप्टर फील कराया, शुरुआत से एक बात बोलते हैं ना कि पूरा चैप्टर एंड में आपको फील हो जाएगा, समझ आ जाएगा चैप्टर बोलना क्या चाह रहा है। और मैं बता रहा हूँ आपको पूरा चैप्टर याद हो गया होगा अच्छे से, एक बार रिवीजन कर लिया टिप पे। और आप मत सोचो 10th level का पढ़ा है, इसमें थोड़ा थोड़ा टच दे दिया है 12th level का। प्रभाकरण का नाम नहीं देखोगे, बुक पढ़ना, प्रभाकरण का नाम नहीं देखोगे, लिखते विट्टे सब आपको पढ़ा दिया थोड़ा कहाँ का, 12th level का। तो एकदम फील करके चैप्टर को पढ़ना है। अब समझो फॉर्म्स ऑफ power sharing, मतलब ये रूप बताओ पावर शेयर के कितने रूप होते हैं। तो दोस्तों पूरे वर्ल्ड के अंदर जहां जहां डेमोक्रेसी है, तो डेमोक्रेसी में power sharing होती है, पढ़ा भी। 4 रूप, कितने रूप मिलेंगे? 4। कितने रूप मिलेंगे? 4। तो सबसे पहला रूप कौन सा है दोस्तों? पहला होता है हॉरिजॉन्टल। क्या होता है? हॉरिजॉन्टल। क्या होता है? हॉरिजॉन्टल। कुछ रटना नहीं है, इसको बोलते हैं क्षैतिज। क्या बोलते हैं? क्षैतिज। हॉरिजॉन्टल आपने पढ़ा होगा ऐसे होता है। हॉरिजॉन्टल कैसे होता है मैथ में? ऐसे, इक्वल। हॉरिजॉन्टल यानी इक्वल, समझना। हॉरिजॉन्टल ऐसे और वर्टिकल ऐसे, वर्टिकल ऐसे, हॉरिजॉन्टल ऐसे, वर्टिकल ऐसे, हॉरिजॉन्टल ऐसे, दूसरा वर्टिकल, दूसरा वर्टिकल, दोनों एक दूसरे से। देखो दो दो पढ़ लिए, 4 फॉर्म थी, दो पढ़ लिए। बोलो कहाँ पढ़ा है? दो एक ही तो पढ़ा है। अब समझो हॉरिजॉन्टल जो है हमारे देश में हॉरिजॉन्टल पावर डिवीजन भी है और वर्टिकल भी है। हॉरिजॉन्टल कैसे? विधायिका, विधायिका यानी लेजिस्लेचर, विधायिका, कार्यपालिका, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, और न्यायपालिका। सो दोस्तों ये आप 9th में पढ़ा था आपने, इसको बोलते हैं लेजिस्लेचर, इसको बोलते हैं एग्जीक्यूटिव, इसको बोलते हैं जुडिशरी। लेजिस्लेचर कानून बनाती है, एग्जीक्यूटिव इंप्लीमेंट करती है, और न्यायपालिका यानी जुडिशरी जो उस कानून को फॉलो नहीं करता है दोस्तों उसको दंड करती है। तो विधायिका के अंदर बैठते हैं एमपी हो गए, एमएलए हो गए, विधायिका के अंदर आएंगे क्योंकि एमपी एमएलए का काम क्या होता है? कानून को बनाना। प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर कार्यपालिका में आएंगे क्योंकि वो कानून को इंप्लीमेंट करते हैं, और जो इस कानून को फॉलो नहीं करता बनने के बाद तो न्यायपालिका के सुप्रीम कोर्ट के जज उसको क्या देते हैं? सजा देते हैं। तो आपको एकदम क्लियर होगा हॉरिजॉन्टल, तीनों पावर डिवीजन बराबर, विधायिका की भी उतनी, कार्यपालिका की उतनी, तीनों बराबर, कर नहीं सकते ऊपर नीचे, इसलिए हॉरिजॉन्टल। अब ये क्या है? वर्टिकल। क्या है? वर्टिकल। इसको ऊर्ध्वाधर भी बोलते हैं, ठीक है। वर्टिकल, वर्टिकल के अंदर आप समझ सकते हो जैसे कि सबसे टॉप पे होती है केंद्र सरकार, हमारे देश में सबसे पावरफुल केंद्र, उसके बाद राज्य, उसके बाद स्थानीय। सबसे पावरफुल होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, उससे कम स्टेट गवर्नमेंट, उससे कम लोकल गवर्नमेंट। तो ये बताओ हॉरिजॉन्टल है या वर्टिकल? तो दोस्तों ये क्या है? वर्टिकल। वर्टिकल इसलिए है क्योंकि सबसे ज्यादा पावर केंद्र, उसके बाद राज्य, उसके बाद लोकल, सबसे ज्यादा केंद्र, उसके बाद राज्य, उसके बाद लोकल। तो दोस्तों वर्टिकल पावर डिवीजन समझ आ रहा है अच्छी तरीके से, एकदम वर्टिकल समझ आ गया। तीसरा जो हमारे इंडिया में लोकल गवर्नमेंट है, इस तरीके से बेल्जियम में एक कम्युनिटी गवर्नमेंट थी जो क्या करती है दोस्तों, सामाजिक समूह मतलब सामाजिक समूह में भी पावर डिवीजन है, सोशल ग्रुप को भी पावर दे रखी है। तुम बोलो कहाँ दे रखी है, तो याद करो सोशल ग्रुप को पावर नहीं दे रखी। डच और फ्रेंच क्या है, डच क्या है सोशल ग्रुप, फ्रेंच क्या है सोशल ग्रुप, तो सोशल ग्रुप में भी पावर डिवीजन है। एग्जाम्पल 4, हमने वहां एक गवर्नमेंट बना रखी है, कम्युनिटी गवर्नमेंट, याद आ गया, कम्युनिटी गवर्नमेंट जिसको हिंदी में बोलते हैं सामुदायिक सरकार। क्या बोलते हैं? सामुदायिक सरकार। तो दो भैया तीन तो हो गए, एक और बता दो तो चैप्टर ही खत्म है। हाँ चैप्टर खत्म है। चौथा पॉइंट क्या है, देखो हमारे इंडिया के अंदर मूवमेंट, जनता के पास भी तो पावर है, मूवमेंट आंदोलन नहीं करते थे हम दोस्तों, करते हैं नहीं करते आंदोलन? आप लोग तो नहीं करते, सोते खाते पीते हो बस और कुछ नहीं करते। आंदोलन प्लस में दोस्तों दबाव समूह। अब बोलोगे दबाव समूह, हंसी आ रही होगी, दबा के रखने वाले समूह दबाव समूह नहीं, दबाव समूह होते हैं अपोजिशन पार्टी। आपने देखा होगा जैसे अभी एक रूलिंग पार्टी है जिसको हम बोलते हैं बीजेपी, और एक अपोजिशन में बैठते हैं इसको बोलते हैं कांग्रेस, तो उसके पास भी पावर है। ये चार तरीके से पावर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 98% एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन ये 5-6 क्वेश्चन बताऊंगा अगली वीडियो में, वही यूटी में फंसने वाले हैं, गारंटी। यूटी में यही आएगा, इससे बाहर कुछ नहीं। इस बार 99 पार, एंड में 3 नारे लगा दो, इस बार 99 पार, इस बार 99 पार, ठीक है, समझ आ गया। इस बार मैं चाहता हूँ कोई 100 लाए। तो हमारा चैप्टर दोस्तों क्या हो गया है, फिनिश हो गया है। तो आप लोग हमारे इंस्टा चैनल को फॉलो कर ले, आपको बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियो एंड आपको इस चैप्टर की रील्स मिलेगी बहुत सारी। तो आपने एक बार पढ़ लिया और बार बार आप उसमें खोए हुए हो, रील्स देख रहे हो वही चैप्टर की रील्स, तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। जल्दी से आप उसको फॉलो कर ले, ठीक है। ये पूछ नहीं रहा हूँ, ये बोल नहीं रहा हूँ, ये ऑर्डर है मेरे ऑर्डर, ठीक है। तो इसको जाके फॉलो करना एकदम फास्ट, एकदम समझ आ गया। तो thank you, एकदम सारी चीजें क्लियर हो गई। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, क्वेश्चन वाले वीडियो में। Tata bye bye.